नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel top 10 Indian पर। दोस्तों, आज मैं आपको भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की खूबसूरत एक्ट्रेस Amrapali Dubey के बारे में 10 खास बातें बताने जा रही हूँ, जो शायद आप नहीं जानते हैं। दोस्तों, अगर आप आम्रपाली के फैन हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर लाती रहती हूँ। तो आइए ज़्यादा समय न लगाते हुए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। नंबर एक, दोस्तों क्या आपको पता है फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी में मेन हीरोइन का रोल करने के बाद से ही आम्रपाली रातों रात सुपरस्टार बन गई थी। पर क्या आप जानते हैं आम्रपाली को निरहुआ हिंदुस्तानी में काम कैसे मिला था? दोस्तों, इस फिल्म के लिए निरहुआ एक साल से हीरोइन ढूंढ रहे थे, तभी निरहुआ के दोस्त ने आम्रपाली को निरहुआ के पास भेजा और निरहुआ को पहली नज़र में ही आम्रपाली अपनी फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी के लिए पसंद आ गई थी। नंबर दो, दोस्तों आपको बता दें कि निरहुआ हिंदुस्तानी की हीरोइन के लिए लगभग 300 से ज़्यादा हीरोइनों को रिजेक्ट करने के बाद आम्रपाली को चुना गया था। नंबर तीन, दोस्तों आम्रपाली ने अपनी पढ़ाई मुंबई के भवन कॉलेज से की है और आपको बता दें आम्रपाली ने अपनी पहली फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी के लिए ऑडिशन दिया था, तब इनको वो फिल्म मिली थी। आपको बता दें आम्रपाली ने अपने एक्टिंग करियर के लिए ग्रेजुएशन करके कॉलेज छोड़ दिया था। नंबर चार, दोस्तों आम्रपाली की एक्टिंग करियर में सबसे बड़ा योगदान इनकी दादी माँ का है, क्योंकि दोस्तों आम्रपाली उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से आती हैं। आप सभी को पता ही होगा वहाँ फिल्मों में काम करना बहुत बड़ी बात हो जाती है और एक साधारण परिवार कभी नहीं चाहता कि उनकी बेटी फिल्म इंडस्ट्री में जाए और इसी कारण आम्रपाली का परिवार भी शुरू-शुरू में ये नहीं चाहते थे कि वो एक्टिंग में जाए, लेकिन उस समय उनकी दादी ने कहा कि आम्रपाली को जो करना है उसे करने दिया जाए। फिर उसके बाद आम्रपाली एक्टिंग में आ गई थी। नंबर पाँच, दोस्तों आम्रपाली ने टीवी सीरियल बहुत सारे कर लिए थे, लेकिन जो इनको पहचान मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल पा रही थी। एक दिन इनकी दादी ने कहा कि तुम क्या काम करती हो, तुमको अपने जिले जवार में कोई जानता है नहीं, तो क्या फ़ायदा ऐसा काम करके। तभी आम्रपाली ने सोच लिया कि अब मैं भोजपुरी में काम करूंगी ताकि अपने जिले जवार में नाम बना सकूं और अपनी दादी को खुश कर सकूं। और आप सभी को पता है निरहुआ हिंदुस्तानी के बाद जिला जवार तो क्या पूरा उत्तर प्रदेश और बिहार अब आम्रपाली को जानता है और पसंद करता है। नंबर छः, दोस्तों आम्रपाली बचपन से ही डॉक्टर बनना चाहती थी, पर इनकी सोच लाइफ को लेकर हमेशा बदलती रहती थी और आम्रपाली ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत जी टीवी के शो सात फेरे से की थी। उसके बाद एनडीटीवी इमेजिन के शो रहना है तेरे पलकों की छाँव में जो शो भी किया और बहुत हिट भी रहा।
नंबर सात, दोस्तों आपको पता है बचपन में हर किसी को प्यार होता है, आम्रपाली को भी प्यार हुआ था। जब ये चौथी क्लास में थी, वो लड़का आज भी इनका दोस्त है, पर आज तक उसे ये बात नहीं बता पाई हैं और वो शादी भी ऐसे लड़के से करना चाहती हैं जो ईमानदार हो और औरतों की इज्जत करे और इनका ख्याल रखे। नंबर आठ, दोस्तों Amrapali Dubey की सबसे पसंदीदा फिल्म इनकी पहली निरहुआ हिंदुस्तानी फर्स्ट और राजा बाबू, ये दोनों फिल्में सुपरहिट हैं। नंबर नौ, दोस्तों आम्रपाली को भोजपुरी में सबसे पसंदीदा अभिनेत्री रानी चटर्जी हैं और उसके अलावा वो पहकी हेगड़े को भी पसंद करती हैं। नंबर दस, दोस्तों आम्रपाली की भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे अच्छी दोस्त अक्षरा सिंह हैं। शायद आपने देखा ही होगा, आम्रपाली अक्षरा सिंह की तारीफ करते नहीं थकती और आम्रपाली को अक्षरा सिंह के सैड सॉन्ग्स भी बहुत पसंद हैं। तो दोस्तों यह थी Amrapali Dubey के बारे में दस खास बातें। ऐसी ही खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे YouTube channel top 10 Indian के साथ। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।